PM Modi का कमांडो जो गैंगस्टर बन गया, रॉ NSG में रहा और माफिया कहा गया, लक्ष्मण सिंह बिष्ट उर्फ lucky bisht की असली कहानी। 2011 की बात है। Agent lima को पता चला कि उत्तराखंड का मशहूर गैंगस्टर राजू परगाई शिवाल नाम के एक शख्स को परेशान कर रहा है। Agent lima ने शिवाल से कहा कि राजू परगाई से कहो कि तुम उसे 50 लाख रुपए दे रहे हो, इस बहाने परगाई और उसके चेले अमित आर्या को घर बुलाओ। शिवाल ने यही किया। तय दिन पर Agent lima अपनी वैगनार गाड़ी में डी आर सात दशमलव छः दो एम एम मशीन गन के साथ तैयार बैठा था। Agent lima मशीन गन का ट्रिगर दबाने ही वाला था कि करिश्मा हो गया। राजू परगाई और अमित आर्या के पीछे अचानक से स्कूल के बच्चे आ गए। Agent lima ने मिशन टाल दिया। दूसरा दिन अब लीमा ने शिवाल से कहा कि मुझे अपना भांजा बनाकर परगाई से मिलाओ। शिवाल ने मुलाकात करवा दी। लीमा ने परगाई को बताया कि वो एक हथियारों की फैक्ट्री में काम करता है और उसे चंडीगढ़ से ए के सैंतालीस दिलवा सकता है। परगाई की बाँछें खिल गईं। दिन तय हुआ और लीमा, राजू परगाई और अमित आर्या चंडीगढ़ के लिए निकल दिए। नैनीताल हाईवे से चंडीगढ़ के हाईवे पर Agent lima कहता है कि राजू भाई मैं डाइवर्जन लेकर आता हूं, अपने पुराने ग्राहक से 3 लाख रुपए उठाने हैं। लीमा भीमताल की तरफ चलने लगा और चलने से पहले परगाई से कह गया कि श्याम खेत पर जरा रोकना। श्याम खेत पर Agent lima ने एक गोली से, एक गोली से राजू परगाई और अमित आर्या को ढेर कर दिया। 6 सितंबर 2011 सुबह के 8 बजे का समय था। 23 वर्ष के NSG commando लक्ष्मण सिंह बिष्ट उर्फ lucky bisht हल्द्वानी के अपने घर में सो रहे थे। तभी मोहल्ले में हंगामा हो गया। पुलिस आई है। इधर दो पुलिस वाले lucky bisht की छाती पर बैठकर पूछते हैं कि तूने राजू परगाई और अमित आर्या को क्यों मारा। आग की तरह पूरे उत्तर भारत में खबर फैल जाती है कि NSG commando lucky bisht ने गैंगस्टर राजू परगाई और अमित आर्या की हत्या कर दी। lucky bisht, जिसके पिता रक्षा मंत्रालय में थे, जिसके दादा इंडियन आर्मी में सूबेदार थे और 1971 की लड़ाई में बलिदान को प्राप्त हुए थे, जो खुद NSG का कमांडो था, उस lucky bisht को लोग हत्यारा और गैंगस्टर पुकार रहे थे। कौन था लक्ष्मण सिंह बिष्ट उर्फ lucky bisht उर्फ Agent lima? क्या उसी ने की थी राजू परगाई और अमित आर्या की हत्या? दोनों गैंगस्टर को किसने मरवाया था? क्या lucky bisht ही Agent lima थे? आज की इस वीडियो में हम इन सभी सवालों के जवाब विस्तार से जानेंगे, समझेंगे और Agent lima उर्फ lucky bisht के जीवन पर विस्तार से बात करेंगे।
नमस्कार, यह है Vokal Bharat Uttarakhand और मैं हूं चमन मिश्रा। lucky bisht की हम बात करें उससे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा दें। 1 जून 1988 को पिथौरागढ़ के गंगोली हाट में प्रेम सिंह और मोहिनी देवी के घर एक पुत्र का जन्म होता है। पिता बेटे का नाम रखते हैं लक्ष्मण सिंह बिष्ट। घर का नाम रखा जाता है लकी। 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में लकी के दादा बलिदान को प्राप्त हुए थे। उनके पिता प्रेम सिंह बिष्ट भी इंडियन आर्मी में थे। पूरा परिवार आर्मी का परिवार था। लकी तब 6 साल के थे जब उन्हें जयपुर अपनी बुआ के घर पढ़ने के लिए भेज दिया जाता है। 5वीं क्लास तक लकी को निजी स्कूल में पढ़ाया गया और छठी से लेकर 11वीं तक उन्होंने केवी में पढ़ाई की। इसके बाद आता है 2003। यही वो साल है जब लकी के जीवन की दिशा तय हो गई। लकी लगभग 16 साल के थे और 11वीं में पढ़ रहे थे। पिता ने उनसे कहा कि नागालैंड में आर्मी के सिलेक्शन चल रहे हैं, चले जाओ। पिता ने उन्हें 600 रुपये देने का लालच दिया। लकी लालच में फंस गए और चले गए। बस फिर क्या था, उनका सिलेक्शन आर्म फोर्सेस में हो गया। इसके बाद तो लकी ने इंडियन आर्मी के लिए अलग-अलग जगह, अलग-अलग स्थानों पर अलग-अलग भूमिकाओं में काम किया और करते रहे। तब तक करते रहे जब तक कि राजू परगाई मारा नहीं गया। शुरुआत 18 की उम्र में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन में नॉन कमीशन्ड ऑफिसर के पद पर तैनाती से हुई। इसके बाद 2004 में इन्हें भारत की खुफिया एजेंसी रॉ यानी रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के लिए चुन लिया गया। लंबी ट्रेनिंग हुई। इसके बाद रॉ ऑफिसर के तौर पर इन्हें पहली पोस्टिंग नागालैंड में मिली। यहाँ उन्हें उल्फा, एनएससीएन जैसे उग्रवादी संगठनों के बारे में जानकारी जुटानी थी। इसके बाद इन्होंने पाकिस्तान, श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और कांगो समेत कई देशों में रॉ के लिए काम किया। लकी ने स्नाइपर बनने की ट्रेनिंग इजराइल में ली। अब आगे बढ़ते हैं, बीआरओ से रॉ में आए और अब रॉ से लकी को नेशनल सिक्योरिटी गार्ड यानी NSG में ले लिया गया। NSG की ट्रेनिंग हुई। इसके बाद उन्हें स्पेशल रेंजर ग्रुप में तैनाती दी गई। NSG की इस यूनिट का काम वीवीआईपी को सुरक्षा प्रदान करना होता है। लकी की योग्यता को देखते हुए उन्हें तत्कालीन गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी का प्रिंसिपल सिक्योरिटी ऑफिसर अर्थात पीएसओ नियुक्त किया गया। 2007 से लेकर 2011 तक उन्होंने नरेंद्र मोदी के प्रिंसिपल सिक्योरिटी ऑफिसर की भूमिका निभाई। 2009 में लकी को बेस्ट NSG कमांडो घोषित किया गया। इसी क्रम में 2011 में लकी छुट्टी पर अपने घर हल्द्वानी आए थे, जब 6 अगस्त की सुबह पुलिस ने उन्हें धर दबोचा और कहा कि उन्होंने गैंगस्टर राजू परगाई और अमित आर्या को क्यों मारा। सवाल है कि पुलिस ने lucky bisht को ही क्यों पकड़ा? जब पकड़ा तो फिर आगे क्या हुआ? लकी अभी कहाँ है? क्या वो जेल में है? क्या वो बाहर हैं? बाहर हैं तो वे क्या कर रहे हैं? छूट कैसे गए? आइए अब असली कहानी पर आते हैं। तो हुआ ये कि उस दिन 6 अगस्त को पुलिस लकी को उठा ले गई और 36 घंटे तक जेल में रखा। बार-बार पुलिस ने एक ही सवाल पूछा कि तुमने राजू परगाई और अमित आर्या को क्यों मारा? समझिए, पुलिस ये भी नहीं पूछ रही थी कि तुमने मारा है या नहीं, बल्कि ये पूछ रही थी कि क्यों मारा। पुलिस का कहना था कि हम जानते हैं कि तुम ही ने मारा है, हमें बस ये जानना है कि क्यों मारा। इसके बाद लकी को जेल में डाल दिया जाता है। 2011 से लेकर 2015 तक लकी को जेल में रखा जाता है। इन चार सालों में उन्हें लगभग 11 जेलों में ट्रांसफर किया जाता है। नैनीताल, हल्द्वानी, अल्मोड़ा, देहरादून सब जेलों में उन्हें घुमाया जाता है। मजे की बात यह है कि 2018 में नैनीताल कोर्ट ने सबूतों के अभाव में उन्हें बरी कर दिया। सवाल है कि फिर पुलिस ने उन्हें गिरफ्तार कैसे किया था? तो देखिए, पुलिस का दावा था कि Agent lima ने परगाई और आर्या को मारा है और lucky bisht ही Agent lima है। पुलिस को घटना स्थल से हॉलिस्टर मिला था। हॉलिस्टर वो चीज होती है जिस पर पिस्टल रखी जाती है। पुलिस को मिले हॉलिस्टर और लकी की पिस्टल का साइज बराबर था, इसलिए पुलिस का शक लकी पर गया था। शक की और वजह भी थी। दरअसल राजू परगाई और अमित आर्या का खौफ उस समय चरम पर था। उनकी रंगदारी और गुंडागर्दी के चर्चे पूरे उत्तराखंड में थे। दोनों नेपाल से हथियारों की स्मगलिंग भी करते थे और धमकी देकर उगाही भी करते थे। इसी दौरान 2010 में योगेश सोनारी की हत्या हो जाती है। योगेश की हत्या का शक परगाई और आर्या पर था। योगेश का दोस्त था हृदयेश और हृदयेश का दोस्त था lucky bisht. पुलिस ने कोर्ट में दावा किया था कि अपने दोस्त योगेश की हत्या का बदला लेने के लिए हृदयेश ने लकी और अपने दूसरे दोस्तों के साथ मिलकर परगाई और आर्या की हत्या कर दी। पुलिस अपना ये आरोप कोर्ट में साबित नहीं कर सकी, इसलिए बाद में नैनीताल कोर्ट ने lucky bisht को छोड़ दिया। अब सवाल है कि Agent lima कहां से आया? तो देखिए, S. Hussain Zaidi भारत के बड़े मशहूर क्राइम राइटर हैं। उन्होंने एक किताब लिखी है जो अभी कुछ दिन पहले ही रिलीज हुई है। उस किताब का नाम है raw hitman the real story of agent lima. इसी किताब में उन्होंने लिखा है और उन्होंने ये कहने का प्रयास किया है कि गैंगस्टर राजू परगाई और अमित आर्या का मर्डर भारत की सीक्रेट सर्विस ने करवाया था। जैदी कहते हैं कि परगाई और आर्या नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा बनते जा रहे थे। पड़ोसी देश नेपाल से दोनों बड़े स्तर पर अवैध हथियारों की सप्लाई करते थे। ऐसे में इन दोनों को निपटाने का मिशन भारत की सीक्रेट सर्विसेज का था। याद रखिए, इसके कोई सबूत कहीं भी नहीं है, लेकिन जैदी ने ऐसा अपने सूत्रों या फिर घटनाओं को जोड़कर कहने का प्रयास किया है। जैदी कहते हैं कि इस मिशन पर रॉ ने लकी बिष्ट को भेजा था। याद रखिए, जब ये कांड हुआ उस समय लकी बिष्ट रॉ में ही थे। जैदी ये भी दावा करते हैं कि लकी बिष्ट का ही नाम Agent lima था। हालांकि इस दावे की पुष्टि कभी भी नहीं हो सकी। 2018 में लकी ने अदालत से बरी होने के बाद दोबारा स्पेशल फोर्सेस ज्वाइन कर ली, लेकिन 2019 में उन्होंने नौकरी छोड़ दी। नौकरी छोड़कर लकी फिलहाल मुंबई में हैं और मुंबई की सिनेमाई दुनिया में, टीवी और फिल्मों की दुनिया में स्क्रिप्ट राइटर और प्रोड्यूसर का काम कर रहे हैं। लकी कमांडो फिल्म्स नाम से लकी अपनी फिल्म प्रोडक्शन कंपनी चलाते हैं। ये थी कहानी लक्ष्मण सिंह बिष्ट उर्फ लकी बिष्ट उर्फ Agent lima की। lucky bisht को लेकर आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं। चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन भी दबा दें। जय हिंद।